हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं आपका दोस्त ऋषभ। हमारी कंपनी है Hitran Industries India private limited, Kanpur, Uttar Pradesh में। 60 इयर्स से हम लोग डिटर्जेंट के CHEMICALS का काम कर रहे हैं। आज मैं आपके सामने एक बर्निंग टॉपिक लेके आया हूँ और एक प्रॉब्लम है, उसका सोल्यूशन दूंगा। प्रॉब्लम ये है कि बाज़ार में क्या होता है कि जैसे अभी ठंडी का समय है तो केमिकल के रेट्स फ्लक्चुएट होते हैं, चाहे ठंडी हो, फिर ठंडी से धीरे से आप गर्मी में जाएंगे। तो हम लोग क्या करते हैं कि वॉशिंग पाउडर के जो फॉर्मुलेशंस हम लोग बना के आप लोग को देते हैं या आप कहीं से भी लेते हैं या आपके पास ऑलरेडी जो काम कर रहे हैं उनके पास होंगे, तो वो ये प्रॉब्लम को फेस कर रहे होंगे कि कई बार ऐसा होता है कि चीज़ों के रेट बढ़ने से, CHEMICALS के रेट बढ़ने से आपका ओवरऑल फॉर्मुलेशन में चेंजेस आ जाते हैं। और ये बहुत जल्दी जल्दी भी कई बार ऐसा होता है। जैसे अभी आपको मैं करेंटली बताता हूँ, एक आइटम है बहुत अच्छा और मेन आइटम है एसिड स्लरी। सभी लोग इसको जानते हैं जो डिटर्जेंट का काम कर रहे हैं। तो इसका क्या है कि प्राइस अचानक से फ्लक्चुएट होता है और तेज़ी से बढ़ भी गया है। तो उससे क्या हुआ है कि ओवरऑल सबकी कॉस्टिंग को डिफ़िकल्टीज हो रही हैं, कॉस्टिंग को और क्वालिटी को मेंटेन करने में। तो जब आपका अगर किसी भी प्रोडक्ट का प्राइस 10 से 15 परसेंट बढ़ जाता है तो फिर आपकी जो कॉस्टिंग होती है, जो फॉर्मुलेशन होता है, आपको उसको आपको रीस्ट्रक्चर कराना पड़ता है, चेंज कराना पड़ता है, नहीं तो आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा या आपकी क्वालिटी, अगर आप प्रॉफिट को मैनेज करेंगे तो आपकी क्वालिटी डाउन हो जाएगी। तो हम लोग कोशिश ये करते हैं कि इसको बैलेंस कैसे करें। तो हर चीज़ का देखिए ऑल्टरनेट है, हर चीज़ के हर एक केमिकल के ऑल्टरनेटिव होते हैं। तो इस तरीके के भी सब्सटीट्यूट्स हैं, ऑल्टरनेटिव हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। आपको फोम बनाने के लिए एसिड स्लरी की रिक्वायरमेंट होती है, या मैं आपको सिर्फ स्लरी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको और भी बात कर रहा हूँ कि जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि अभी बहुत बर्निंगली स्लरी के रेट बढ़ गए थे, तो इसलिए अभी भी बढ़े हुए हैं, तो इससे काफ़ी प्रॉब्लम्स आई हैं लोगों को और फॉर्मुलेशंस में भी डिफ़िकल्टीज आई। तो अभी ऐसे ही अभी कास्टिक के भी रेट बढ़ते हैं, सोडे के भी बढ़ते हैं और भी बहुत सारे CHEMICALS हैं। तो उस केस में हमको करना क्या चाहिए? इस केस में हमको ना अपना जो भी फॉर्मुलेशन है उसकी ना एंड रिजल्ट्स को चेक करना चाहिए और ऑल्टरनेट्स को तलाशना चाहिए कि उसके जो एंड रिजल्ट्स हैं, जो बनना है, जो प्रोडक्ट है, जो उसमें कितनी फोम हाइट आ रही है, उसकी क्लीनिंग कैसी आ रही है, पीएच वैल्यू क्या है और उसकी अपीयरेंस कैसी आ रही है, उसमें ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसी है, कपड़ा उसमें ख़राब तो नहीं हो रहा है, हैंड सेफ है, क्लॉथ सेफ है। तो ऐसे 8 से 10 पैरामीटर्स होते हैं कि जिस पे हम लोग चीज़ों को एंड रिजल्ट्स को जांचते हैं। तो आपको ऐसा करना चाहिए कि आप HITRAN Industries आपकी मदद कर सकती है कि आप अपने फॉर्मुलेशन को हमारे पास भेज दीजिए, हम उसको रीस्ट्रक्चर कर देंगे, उसको सही कर देंगे। उस देखिए कुछ एक्सपर्टीज़ हमारी टीम की है, क्योंकि 50-60 ईयर्स से हमारी कंपनी काम कर रही है, तो हमारे पास जो लोग हैं, जो लोग जुड़े हैं, उनके पास एक्सपीरियंस है, एक्सपर्टीज़ है। तो हम अपनी एक्सपर्टीज़ से उसमें एक आध दो CHEMICALS को चेंज करके आपकी कॉस्टिंग को हम लोग वापस से स्टेबल कर सकते हैं। अगर आपकी कॉस्टिंग आपको लगता है बढ़ गई है, और क्वालिटी सेम रखेंगे हम लोग, क्वालिटी में भी छेड़छाड़ ना हो, क्वालिटी भी जैसी आपने सोची वैसी बन के आए। तो ये सब चीज़ों पे हम लोग वर्क करते हैं और कर रहे हैं ऑलरेडी। तो ये आपको मैं बता दूँ कि हमारी जो कंपनी है इसमें आप कॉल करिए, आपको अगर किसी भी फॉर्मुलेशन को सही कराना है या किसी भी फॉर्मुलेशन की पूरी जांच करवानी है वॉशिंग पाउडर के कि उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, कितने एडी का मटेरियल है, क्या उसमें पीएच है, क्या उसमें उसके आठ से दस पैरामीटर्स होते हैं, टेस्टिंग करानी है लैब में, लैब में टेस्टिंग भी हो जाती है। प्लस हमारा एट हंड्रेड रुपीज़ का एक मेंबरशिप है, अगर आप वो ले लेते हैं या आप जो भी व्यक्ति मेरे यहाँ पे ट्रेनिंग ले चुके हैं या लेते हैं रहे हैं, तो ट्रेनिंग में भी हम लोग मेंबरशिप करवाते हैं लोगों से। तो उस मेंबरशिप की वजह से आपको घर बैठे आप अपने फ़ोन के द्वारा हमारे एक्सपर्ट्स के थ्रू में कॉन्टैक्ट के थ्रू से आप अपनी क्वालिटी को मैनेज करा सकते हैं। हम आपको कई फॉर्मुलेशंस भेज देंगे आपके हिसाब से, आपके प्राइसिंग के हिसाब से, जिससे आप अपनी क्वालिटी को मैनेज कर रखेंगे। अच्छा, हमारा एक सेमिनार भी है, जो जो सेमिनार है वो आपकी 29 जनवरी को है, इसी महीने। तो अभी तक जिन लोगों ने भी रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, इसमें मैं आपको बता दूं कि 12 प्रोडक्ट्स मैं सिखा रहा हूँ। एक हफ्ता रह गया है, लिमिटेड सीट्स हैं, जल्दी कर लीजिएगा, भर जाती हैं। एंड मूवमेंट पे हमेशा हम लोग एक्सीडिंग हो जाते हैं, लोग मन से आ जाते हैं। तो मैं ये कहूँगा कि प्लीज़ हमारी टीम से पहले से बता दीजिए। जो भी मेरे भाई साउथ इंडिया से आ रहे हैं, वो मैं आपको बता दूं, यूपी में ठंड है, उत्तर प्रदेश कानपुर में ठंड है, तो आप लोग जैकेट वगैरह ज़रूर पहन के आएँ। कानपुर में रेलवे स्टेशन के पास रुकने की व्यवस्था आप लोग वहीं पर देख सकते हैं, वहाँ पे अच्छे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, खाने पीने के भी मिल जाएंगे, स्टे के भी मिल जाएंगे। बाकी ऑफिस सुबह आपको 11 बजे आना है, आप आएंगे, आपको चाय पानी स्नैक्स दिया जाएगा। इसके बाद आपका ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, फिर बीच में एक आधे घंटे का लंच करते हैं हम लोग, लंच के बाद फिर से ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी। लर्निंग के में हम लोग पहले तो सिखाते हैं आपको पूरा मैन्युफैक्चरिंग ट्वेल्व प्रोडक्ट्स की, बारह प्रोडक्ट्स हैं, एफएमसीजी क्लीनिंग प्रोडक्ट्स हैं, जैसे hand wash, phenyl, toilet cleaner, dish wash, washing powder, ऐसे पूरी लिस्ट है। हमारी टीम से आप स्क्रीन पे नंबर्स पे कॉल करके पूरी लिस्ट ले सकते हैं, बात कर सकते हैं क्या क्या सिखाया जा रहा है। और ये सारे प्रोडक्ट्स डेली बिकने वाले प्रोडक्ट्स हैं, 2025 के हॉट सेलिंग प्रोडक्ट्स हैं, आपके घर में भी लगते हैं। वॉशिंग पाउडर की बहुत डिमांड रहती है, डिश वॉश की बहुत डिमांड रहती है, ये सारे प्रोडक्ट्स हैंड वॉश आपके घर में लगते ही है। तो आप भी अगर इसके मैन्युफैक्चरर बन जाएंगे, अगर इसको आप बेचेंगे तो आपको भी फ़ायदा मिलेगा। तो ये जो सारे प्रोडक्ट्स हैं ये अभी हम लोग ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी को करेंगे। इसके बाद एक और सेमिनार होगा, वो है तेरह फरवरी को। जो लोग इसमें नहीं आ पा रहे हैं वो उधर भी आ सकते हैं तेरह फरवरी को, लेकिन कोशिश करिए ट्वेंटी नाइन जनवरी को ऑफिस में, कानपुर में Hitran Industries के ऑफिस में आप लोग आएँ, सुबह ग्यारह बजे आएँ, शाम के छः बजे तक रहेगा। वन डे की ट्रेनिंग है। इसकी फ़ीस ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। इसमें आपको लंच पूरा आपका फ्री रहता है, आपको मेंबरशिप कार्ड मिलेगा, एक सर्टिफिकेट मिलेगा, स्नैक्स मिलेगा, दो बार स्नैक्स मिलते हैं, एक बार सुबह आते ही, एक बार फिर चाय और आपको रिफ्रेशमेंट्स मिलते हैं। तो ये सब चीज़ें और कहीं नहीं होती, हमारे यहाँ पे होती है। कम बजट के सबसे कम ट्रेनिंग की फ़ीस भी हमने रखी है और सबसे ज़्यादा प्रोडक्ट्स भी हम ही सिखा रहे हैं, बारह प्रोडक्ट सिखा रहे हैं। प्लस सेल्स के बारे में पूरा इन डेप्थ नॉलेज देते हैं। जो हमारे यहाँ पे जो टीम है वो बहुत सक्षम है, तो ट्रेनिंग करेगी आपकी टीम, उसमें मैं भी मौजूद रहूँगा। साथ में मल्टीनेशनल कंपनी से दो ट्रेनर्स हमने बुलाए हैं, हायर किए हैं, वो रहते हैं। और साथ में जो सेल्स के ट्रेनर हैं हमारे, वो भी मल्टीनेशनल कंपनी से आते हैं। तो आपको पूरा एक अच्छी बड़ी कंपनी का एक्सपीरियंस मिलता है हमारे यहाँ पे। तो आइए इसको ज़रूर लीजिए। कानपुर में एक दिन की ट्रेनिंग रखी है इसीलिए, और आप सीखेंगे तो तभी बिज़नेस स्टार्ट कर पाएंगे, तभी इसमें डिसीजन ले पाएंगे। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि ऑफिस आके एक दिन पहले भी आके हमसे बात कर सकते हैं, या एक दिन बाद भी आप रुक सकते हैं। रुकेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। जो लोग रुक रहे हैं उनके लिए बहुत फ़ायदा होता है। नेक्स्ट डे भी हम लोग आपको अच्छे से टाइम दे पाते हैं और अच्छे से आपकी डीलिंग और आपकी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकाल पाते हैं। तो जो लोग रुकना चाहते हैं वो रुक भी सकते हैं। रुकने के लिए जैसा मैंने बताया, कानपुर में रेलवे स्टेशन के पास ही आप ऑप्शंस देख सकते हैं। ये जो ट्रेनिंग है मैं मंथली में दो बार कर रहा हूँ। इस बार 10 तारीख को थी और अभी 29 जनवरी 2025 को फिर से है, और उसके बाद 13 फरवरी 2025 को होगी। तो आप लोग इसको एनरोल करा लीजिए, नंबर्स हैं स्क्रीन पे, टीम से बात करिए, आज ही सीट बुक करा लीजिए, एंड का वेट मत करिए, टिकट्स देखिए, बुकिंग करा लीजिए, because फिर बैंड बाद में सीट्स भर जाती हैं। मुझे लोगों को मना करना अच्छा नहीं लगता, लोग ऑफिस में आके बेचारे, क्योंकि स्पेस लिमिटेड है, सीट्स लिमिटेड हैं। मैंने भी 30 मैक्सिमम सीट्स रखी हैं, 25 से 30, लेकिन लोग उसमें 38 40 हर बार हो जाते हैं। तो मैं ये चाहूँगा कि आप लोग पहले से ही प्रायर टीम को बताएं। और अगर आपको कोई भी वॉशिंग पाउडर के फॉर्मुलेशन में प्रॉब्लम आ रही है, सीखने में प्रॉब्लम आ रही है, ये प्रॉब्लम आ रही है कि मेरा झाग नहीं आ रहा, सफाई नहीं आ रही, स्लरी बढ़ गई है, कॉस्टिंग बढ़ गई है, कोई चीज़ के रेट डाउन करने हैं, या कम बजट में आपको अच्छा वॉशिंग पाउडर बनाना है, या आपको कोई फॉर्मुलेशन लेना है, या बिल्कुल स्क्रैच नया से काम शुरू करना है, आपको बिल्कुल आइडिया नहीं है इसके बारे में, तो भी आप हमारे ऑफिस में आके या हमारी टीम से बात करके, स्क्रीन पे नंबर्स हैं, उनसे बात करके आप अपनी पूरी समस्या का समाधान कर सकते हैं। हमारे पास कई ऑल्टरनेटिव हैं। Hitran Industries कई मैन्युफैक्चरिंग करती है प्रोडक्ट्स की। जैसे आपने अपने सुना होगा, हमारे पास कई फोम बूस्टर्स हम लोग बनाते हैं, हम लोग कई क्लीनर्स बनाते हैं, T S P tri sodium phosphate बनाते हैं, पॉलीमर बनाते हैं, सोडियम मेटासिलिकेट की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। इसके बाद हम लोग एक स्टेन रिमूवर बनाते हैं, हाइटॉक्स के नाम से हमारा ब्रांड है। इसके बाद हम लोग और भी जैसे जियोलाइट बनाते हैं और भी कई केमिकल। अगर वॉशिंग पाउडर में 10-12 केमिकल पड़ रहे हैं तो उसमें से 6 से 7 chemical Hitran Industries India private limited manufacturing करती है। आप उनके रेट्स कंपेयर करिए, बाज़ार में सबसे कम होंगे, पहली बात, क्वालिटी सबसे अव्वल होगी, और हम आपको ऐसा पूरा सिस्टम भी सिखा देंगे कि उसको कैसे यूज़ करना है, जिससे आपकी अच्छी ओवरऑल एक्सपीरियंस अच्छा हो, क्वालिटी अच्छी बने, बाज़ार में लोगों को पसंद आए। हम लोग कंपेयर कराते हैं दो ब्रांड्स को, उसके बाद मटेरियल देते हैं। तो ये सारी टेक्नोलॉजी कहीं और नहीं है, यहाँ पे होती है। कैसे होता है ये मैं आपको ऑफिस में बताऊंगा जब आप आएंगे। एक एक चीज़ डिटेलिंग की जाती है, बाज़ार में मिलने वाले प्रोडक्ट से कैसे हम अपने आप को अपग्रेड रखेंगे, अगर कोई बाज़ार में प्रोडक्ट ए है तो हम लोग कैसे ए प्लस रहें, तो ये सब चीज़ें हम आपको यहाँ पे बताएंगे। तो आइए हमारी ट्रेनिंग भी अटेंड करिए, ऑफिस में भी डेली ट्रेनिंग होती है, आप वहाँ पर भी आ सकते हैं, लेकिन टाइम लेके हमारी टीम से बात करिए, एक बार अपनी बुकिंग्स कंफर्म करिए। ठंड का समय है तो मैं चाहूँगा लोग बुकिंग्स कंफर्म करें। यहाँ पे जो भी आ रहे हैं, थोड़ा सा ठंड ज़्यादा है तो आप लोग अपना जैकेट वगैरह ज़रूर कैरी करें। मतलब इतनी भी नहीं है कि बिल्कुल बेरेबल नहीं है, लेकिन फिर भी ठंड तो है, तो जैकेट वगैरह पहन के आएँ ऑफिस में भी। और हम लोग ऐसे ही अभी नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे। अगर कोई भी कंफ्यूजन होगा तो आप मेरे चैनल पे जा सकते हैं, यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं, आप चैनल पे जा सकते हैं। एक हज़ार से ऊपर मैंने वीडियोज़ बनाए हुए हैं। आजकल मेरे डेली शॉर्ट्स आ रहे हैं, शॉर्ट्स भी आप लोग बहुत लाइक कर रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, मुझे पता है अच्छा लग रहा है मुझे, तो आप शॉर्ट्स भी देखते रहिए, उसमें भी काफ़ी इन्फॉर्मेशंस विनम मेरे छोटे भाई हैं वो देते रहते हैं, तो वो शॉर्ट्स ज़रूर देखिए। साथ ही साथ मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि वह भी मैं एक कोर्स पे काम कर रहा हूँ, बहुत जल्दी आपके सामने एक कोर्स भी आ जाएगा। जिस भी व्यक्ति को कोर्स चाहिए, पूरा बिजनेस करने का कोर्स कि ज़ीरो से कैसे बिजनेस किया जाता है, तो अभी जब वो लॉन्च हो जाएगा तो मैं उसकी लॉन्चिंग डेट और सब चीज़ें आपको बता दूंगा। अभी मैं उस पर वर्क कर रहा हूँ, अभी मैंने उस पर तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। तो जब वो कोर्स आपके सामने होगा तो एक ही कोर्स को पूरा मटेरियल लेके जो व्यक्ति ऑफिस में ट्रेनिंग लेने नहीं आ पाते हैं तो वो कोर्स लेके भी सीख सकते हैं। तो वो कोर्स जल्दी मैं तैयार कर रहा हूँ। और मेरे जो देखिए जितने भी पहले प्रेयर वेबिनार सेमिनार होते थे तो उनके भी वीडियोस हैं मेरे पास, अगर आपको वो भी चाहिए तो आप उसके लिए भी हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं, बहुत कम फीस में आपको मिल जाएगा। तो उन वीडियोस से भी आप कुछ बहुत कुछ सीख सकते हैं, क्योंकि वो वीडियोस ऐसे होते हैं, देखिए यूट्यूब पे जो मैं ज्ञान देता हूँ वो उन वीडियोस से बहुत कम होता है, उन वीडियोस में ज्ञान बहुत ज़्यादा होता है और डिटेल नॉलेज होती है, इन डेप्थ नॉलेज होती है। उसमें प्रोडक्ट को लेके, काम को लेके और हर चीज़ को लेके बहुत डिटेल में मैंने बताया हुआ है। कई वीडियोस मैंने ऐसे भी बनाए हैं जो मैंने यूट्यूब में नहीं डाले हैं, जिसपे आपका एक ही वीडियो में कई आइटम्स बनाने की वीडियोस हैं और काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो मैंने बहुत एक्सक्लूसिव रखी हैं जो अभी यूट्यूब पे नहीं पड़ी, आप हमारी टीम से ले सकते हैं। तो इससे आपको फ़ायदा क्या होगा कि आप घर बैठे वीडियो देख के भी सीख सकते हैं, आप माल को, मटेरियल को ऑर्डर कर सकते हैं और आपको एक अच्छा मटेरियल कम रेट्स पे आपको मिल जाएगा मेरे यहाँ से। पूरे भारत में हमारी सर्विस है, कानपुर से ट्रांसपोर्ट पूरे भारत में होता है, तो ये सब बहुत ईजी हो जाता है लोगों के लिए। तो इस पर आप एक बार वर्क करिए। काम करना है, छोटे से काम शुरू करिए, कम बजट से काम शुरू करिए, गांव से काम शुरू करिए, कम पूंजी से काम शुरू करिए, घर से काम शुरू करिए। काम शुरू करना है इज़ इम्पॉर्टेंट. आप बैठ के सोचते रहेंगे तो फिर काम नहीं शुरू कर पाएंगे। एक बार छोटे पूंजी से दस हज़ार बीस हज़ार से लगा के शुरू करिए, देखिए आपसे कितना अच्छे से हो पा रहा है। हमारी टीम आपको पूरी जर्नी में ग्रो करेगी, पूरी जर्नी में गाइड करेगी, पूरी जर्नी में आपकी इस पूरी आ, काम को लेकर आपके लिए साथ जुड़ी रहेगी। तो आप इसको शुरू करिए और मेरी टीम को ज़रूर संपर्क करिए। नॉलेज लेना ज़रूरी है, बिना नॉलेज के कोई भी काम किया जाए तो सक्सेस नहीं मिलती, नॉलेज लेके सक्सेस मिलेगी। तो ऐसे ही हम लोग आपको नॉलेज देते रहेंगे, आगे भी वीडियोस में मिलते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर रखिएगा, कमेंट करके बताइएगा आप मेरा वीडियोस कहाँ कहाँ से देखते हैं, क्योंकि मेरा वीडियोस पूरे भारत से लोग देख रहे हैं, इवन बाहर से भी देख रहे हैं। इवन मेरे अभी एक्सपोर्ट जिम्बाब्वे भी हुआ, और भी बहुत सारी जगहों पे हम लोग एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। नेपाल एक्सपोर्ट होता रहता है, अफ्रीका में और भी कई जगहों पे एक्सपोर्ट किया है, यूएई भी एक्सपोर्ट किया है, यूके में पास में कर चुका हूँ एक्सपोर्ट, यूके में भी एक्सपोर्ट। कई लोग मेरे वीडियोस पूरे देश या दुनिया से अब देख रहे हैं, तो आप मुझे कमेंट ज़रूर करके बताइएगा कि आपने मेरा वीडियो कहाँ से देखा और आप कब मुझसे मिलने वाले हैं या आप प्लानिंग कर रहे हैं तो बताइएगा। अगर आपको मेरी बात अच्छी लगती है तो भी बताइएगा, अगर कोई आपको लगता है मेरे लिए सजेशन है तो भी बताइएगा। और मैं एक हेल्पलाइन नंबर भी आपको जल्दी दे दूंगा। अगर किसी भी व्यक्ति को कोई प्रॉब्लम होती है मुझे मेल के थ्रू संपर्क कर सकता है। एक मेल आईडी हम स्क्रीन पे दे देंगे, तो उस मेल आईडी पे आप मुझे मेल करके पर्सनल मुझसे में, क्योंकि उस मेल का एक्सेस मेरे पास ही होगा, तो मैं उस पर आपको देख के आपको जवाब भी दे दूंगा या आपको अपनी टीम से कनेक्ट करा दूंगा। अगर किसी वजह से कुछ आपको समस्या आ रही है कनेक्टिविटी में, मेरा डायरेक्ट नंबर नहीं होते हैं यूट्यूब पे, जो भी नंबर्स हैं पहले मेरी टीम के होते हैं, लेकिन वो मेल का एक्सेस मेरे पास रहेगा। तो एक मेल में आपको मेल आईडी दे दूंगा स्क्रीन पे, तो अभी आपको देखिए दिख जाएगी यहाँ पे मेल आईडी, तो आप उस पर मेल आईडी पे कंपनी पे डायरेक्ट बात करके मुझे अपनी प्रॉब्लम भी मेल कर सकते हैं, या मेरे से आपको मीटिंग करनी है, बात करनी है। कई लोग कहते हैं कि सर आपसे डायरेक्ट बात नहीं हो पाती, कैसे होगी, तो मेल के थ्रू आप देखिएगा, क्योंकि मेरा भी टाइम लिमिटेड है, बहुत सारी चीज़ें मुझे देखनी पड़ती हैं। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि मेल करिएगा तो मैं देखूँगा, अगर सुटेबल होगा तो मैं आपसे कनेक्ट करूँगा। Thank you दोस्तों, अच्छा लगा मिलके, अगेन have a good day.